राजस्थान में चुनावी माहौल अब गर्म हो चला है। जैसे जैसे कांग्रेस BJP अपने अपने उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर रही है, वैसे वैसे टिकट कटने वाले नेताओं की नाराजगी भी बढ़ती जा रही है और खुलकर सामने आ रही है। इसी कड़ी में BJP खेमे में नाराज नेताओं की लिस्ट में एक और नाम शामिल हो गया है। देखते हैं ये रिपोर्ट।
राजस्थान विधानसभा चुनाव में तैयारियों के बीच सियासी पारी को और भी ज्यादा गर्म कर देने वाली खबर आई है। दरअसल जोधपुर की सूरसागर सीट से BJP विधायक Suryakanta Vyas जीजी को भारतीय जनता पार्टी ने टिकट नहीं दिया और जैसे ही इस बात की जानकारी सीएम गहलोत को लगी तो वो उनसे मिलने के लिए देर रात उनके आवास पर पहुंच गए। इस दौरान गहलोत ने BJP पर निशाना साधते हुए कहा कि मेरी तारीफ करने पर BJP ने सूर्यकांता का टिकट काट दिया। 2020 में सरकार गिराने के सवाल पर गहलोत ने जवाब देते हुए कहा कि जिन लोगों ने ये कोशिश की उन्हें नहीं पता था कि उनका पाला किससे पड़ा है। मैं तीन बार राज्य का मुख्यमंत्री रहा हूँ। मैंने ये तीनों कार्यकाल पूरे किए हैं, जो कि एक बड़ी चीज है। ये केवल इन तीनों कार्यकाल को पूरा करने के बारे में नहीं है। उन्होंने इस बार मेरी सरकार को गिराने की कोशिश की, लेकिन वे नाकाम रहे। उन्होंने सोचा कि वे लोग यहाँ भी सफल हो जाएंगे, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि उनका पाला किससे पड़ा है। आपको बता दें कि Ashok Gehlot और विधायक Suryakanta Vyas जीजी भाई और बहन का रिश्ता निभाते आए हैं। गौरतलब है कि राजस्थान की सूरसागर सीट पर कांग्रेस ने अभी तक सस्पेंस कायम रखा है और प्रत्याशी के नाम का ऐलान नहीं किया है। कांग्रेस के लिए वैसे भी सूरसागर का गढ़ जीतना आसान नहीं है, क्योंकि साल 2003 से अभी तक यहां पर BJP का राज रहा है। BJP विधायक Suryakanta Vyas यहां से तीन बार की विधायक रही है। हालांकि Suryakanta Vyas को टिकट ना देना BJP के लिए मुश्किल खड़ी कर सकता है। तो वहीं इस बीच सीएम गहलोत का BJP विधायक के घर पहुंचना और अभी तक कांग्रेस का यहां से उम्मीदवार खड़ा ना करना कई संकेत भी दे रहा है। db live ki report.